Welcome to Eklavya Snatak and I am Sachin and आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं पढ़ाने वाला हूं एनवायरमेंटल साइंस से जो आपका फर्स्ट टॉपिक है Introduction to environmental studies. और मैं आपको बता दूं ba programme और बीए ऑनर्स सभी स्टूडेंट्स के लिए सेम सिलेबस है और ये आपका AEC सब्जेक्ट है। DU, SOL and NCWEB सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। एंड आपको बताना चाहूँगा कि if you have any query you can message me on Instagram, user name is in front of your screens. और अगर आप इस पूरे चैप्टर की PDF नोट्स चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, एकलव्य स्नातक वन सर्च मारकर आप चैनल में से सारी पीडीएफ ले सकते हैं जो भी नोट्स हैं। सिलेबस के बारे में बात करें तो आज हम यूनिट 1 कंप्लीट कर लेंगे इसी वीडियो के अंदर और बाकी के भी जो जल्दी से जल्दी यूनिट्स हैं वो आपके सामने हम लेके आएंगे। सो, जो वर्ड एनवायरनमेंट है ये कहाँ से आया है? ये फ्रेंच वर्ड से आया है जो कि फ्रेंच वर्ड है एनवायरन, जिसका मतलब होता है अराउंड और सराउंड, यानी कि हमारे आसपास के जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं जो हमको घेरे हुए हैं कहीं ना कहीं वही हमारा एनवायरनमेंट है, यानी कि हमारे चारों तरफ की जितनी भी चीज़ें हैं। अब बेसिकली आपको ये तो पता ही है, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट, evs. नाउ अब मैं आपको बताता हूं कि environmental studies एक मल्टी डिसिप्लिनरी नेचर है इसका, ठीक है। अगर हम देखें कि ये एक सब्जेक्ट नहीं है, ये बहुत सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि evs को सिर्फ हम एक सोशल साइंस का पार्ट समझ रहे हैं तो आप गलत हैं। मैं आपको बताता हूं कि अगर हम देखते हैं कि environmental studies को मल्टी डिसिप्लिनरी क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर आप केमिस्ट्री भी पढ़ लेते हैं, आप इसमें फिजिक्स भी पढ़ लेते हैं, मेडिकल साइंस भी आ जाती है, लाइफ साइंस भी आ जाती है, एग्रीकल्चर के बारे में भी पढ़ लेते हो, पब्लिक हेल्थ के बारे में भी पढ़ लेते हो, सैनिटरी और इंजीनियरिंग वगैरह के बारे में भी आप इसमें पढ़ते हैं। जैसे कि एक डायग्राम से समझते हैं, environmental studies को हम लाइफ साइंसेस के सब्जेक्ट में भी पढ़ते हैं, जिसमें जूलॉजी, बॉटनी, बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री वगैरह आता है। एंथ्रोपोलॉजी वाले सब्जेक्ट में भी आप environmental studies करते हैं। हिस्ट्री एंड आर्कियोलॉजी और हिस्ट्री एंड आर्कियोलॉजी में भी आप environmental studies पढ़ते हैं। सोशल साइंस एंड सोशियोलॉजी में भी आप इसको पढ़ते हैं। मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स, डेटा वगैरह जो हमारा हम कलेक्ट करते हैं जितना भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड, वो भी आप समझ लीजिए मैथ्स एंड स्टैटिस्टिक्स में आप पढ़ लेते हैं। लॉ एंड लीगल एस्पेक्ट, बहुत सारे एनवायरमेंटलिस्ट जो होते हैं, जो एडवोकेट्स भी होते हैं, जो लीगल लॉज को जानते हैं, सो कहीं ना कहीं environmental studies लॉ से भी रिलेटेड है। अर्थ साइंसेस जैसे कि जियोलॉजी, जियोग्राफी एंड जियोकेमिस्ट्री, इसमें भी आप एनवायरनमेंट की स्टडी करते हैं। कंप्यूटर मॉडलिंग में भी आप इसको कहीं ना कहीं पढ़ लेते हैं। सो, कहने का मतलब है कि evs सिर्फ एक डिसिप्लिन नहीं है, evs एक मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है जिसमें आप अलग-अलग सब्जेक्ट्स में इसको पढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं अब हम। अब मैं आपको एनवायरनमेंट के जो कंपोनेंट्स होते हैं उसके बारे में पढ़ाने वाला हूं, ठीक है, कि कौन-कौन से एनवायरनमेंट के कंपोनेंट्स हैं।
सो, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, दो ये जो हमारा अर्थ है, जो हमारा प्लेनेट अर्थ है, इसको हम अलग-अलग स्फेयर्स में डिवाइड करते हैं। हमारा अगर आप यहाँ पर देखोगे कि एक तो सॉलिड, ठीक है, जहाँ पर हमारे रॉक, सॉइल ये सब पाए जाते हैं, एक तो ये वाला आपका स्फेयर है। फिर आता है लिक्विड, यानी कि वाटर वाला जितना हमारा स्फेयर है। फिर आता है गैसियस, यानी कि जो हमारा एयर वाला जो हमारा स्फेयर है। सो, इस तरीके से जहां पर भी हमारी लाइफ है, ठीक है, वाटर हो चाहे हमारा रॉक कोई भी सॉलिड हो या सॉइल हो या एयर हो, जहां कहीं भी इन तीनों स्फेयर्स में जहां भी लाइफ अवेलेबल है वो कंप्लीटली उसको हम कलेक्टिवली बायोस्फीयर कहते हैं। समझ में आ गया आपको, जहां पर जीव जंतु रहते हैं। अब मैं आपको बताता हूं वन बाय वन करके पूरा अच्छे से। लिथोस्फेयर, लिथोस्फेयर क्या होता है? लिथोस्फेयर एक बिल्कुल कह सकते हो आप बहुत कठोर, बहुत पक्का रिजिड आउटर लेयर होता है, रॉकी होता है, बहुत ज्यादा पत्थर, पहाड़, कंकड़ ये सब बहुत होते हैं। और ये अगर आप देखेंगे कि it is made up of the crust and the upper most solid layer of the mantle. Mantle की, और ये आप यहाँ पे देखोगे क्रस्ट और मेंटल की अपर मोस्ट जो सॉलिड लेयर होती है उससे मिलकर बनता है ये, लगभग 60 मील तक गहरा। और अगर आप यहाँ पर देखोगे कि बहुत सारी प्लेट्स होती है, प्लेट का मतलब क्या होता है, बहुत बड़ा एक लैंड का टुकड़ा, ठीक है, हमारा प्लेट कहलाता है। सो बहुत सारी प्लेट्स होती हैं इसी स्फेयर में, और बहुत सारे जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स जैसे कि बड़े-बड़े ऊंचे-ऊंचे mountains, plateaus, deep valleys, sea bed, ये सारे के सारे कहाँ पर होते हैं? ये सारे यहीं पर होते हैं लिथोस्फेयर में। माउंट एवरेस्ट जो कि हाईएस्ट पॉइंट है लिथोस्फेयर का, ये फैक्ट आप याद रखना। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। hydrosphere, hydrosphere क्या होता है कि भाई ये एक ऐसा हमारा पार्ट है जहां पर पानी है हमारा, ठीक है। और आप अगर देखोगे एस्टिमेट ऐसा किया जाता है कि 1386 मिलियन क्यूबिक किलोमीटर पानी है हमारे अर्थ के ऊपर, और इसमें इंक्लूडेड है फ्रोजन फॉर्म्स जो कि जमा हुआ, जो मतलब लिक्विड का फॉर्म है, ओशियंस हैं, लेक्स हैं, स्ट्रीम्स हैं, ये सारे मिलकर थर्टी, मतलब 1386 मिलियन क्यूबिक किलोमीटर बनाते हैं। अप्रोक्स माना जाता है 75% जो है अर्थ का वो ओशियन से कवर्ड है, इसलिए नीला प्लेनेट भी कहा जाता है अर्थ को, ठीक है, ब्लू प्लेनेट। और इस तरीके से ये हो जाएगा। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे अर्थ पे जो पानी है उसमें से 97% तो ओशियन का पानी है जो नमकीन है, सेलाइन वाटर है। 2% ग्लेशियर्स हैं, 3% जो है ये मतलब आप फ्रेश वाटर्स को अगर आप देखोगे कि फ्रेश वाटर दो तरीके से है, एक तो ग्लेशियर की फॉर्म में है और 1% आपका जो ग्राउंड वाटर है, रिवर, लेक, पॉन्ड, एक्वाफायर्स वगैरह ये सब आ जाता है। सो आई होप आपको ये डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन समझ में आया होगा। अब हमारा जो नेक्स्ट स्फेयर है उसको हम क्या कहते हैं, ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। आप अगर यहाँ पर देखोगे तो भाई ट्रोपोस्फेयर आपका atmosphere का सबसे पहला लेवल होता है, जो हमारा वायुमंडल है, हमारा atmosphere है, उसका सबसे बिगिनिंग जो वाला जो मतलब लेवल है वो ट्रोपोस्फेयर होता है। लोवेस्ट लेयर होती है सबसे स्टार्टिंग वाली। atmosphere को आप समझ सकते हो कि ब्लैंकेट ऑफ गैसेस जो कि अर्थ को सराउंड करके बैठा है, एक कंबल की तरह सारी गैसेस जो हमारे atmosphere में हम उसको कहते हैं। टेम्परेचर डिक्रीज होता है जब ऊंचाई बढ़ती है, एल्टीट्यूड बढ़ता है, तो आप ये कह सकते हो कि minus six point four degree Celsius पर किलोमीटर पर कम होता है, यहाँ पे जो टेम्परेचर है डिक्रीज होता है। ट्रोपोस्फेयर अगर आप आप यहाँ पे कह सकते हो कि ये 75% जितनी भी एयर होती है atmosphere की, उसकी 75% एयर हमारी ट्रोपोस्फेयर में है। ज़्यादातर क्लाउड्स जो होते हैं वो आपके ट्रोपोस्फेयर में होते हैं, और बिकॉज 99% जो हमारा वाटर वेपर होता है atmosphere का वो भी यहीं पर ही मिलता है। सो आपको ट्रोपोस्फेयर समझ में आ गया, पहली लेयर है, लोवेस्ट लेयर है। नाउ सबसे इसके बाद जो आती है वो है स्ट्रेटोस्फेयर, जस्ट इसके ऊपर है अगर आप देखोगे। सो अबव ट्रोपोस्फेयर, और यहाँ पे हमारी ओजोन लेयर है, ठीक है, ओजोन लेयर है। ओजोन आपको पता ही है कि लेयर क्या काम करती है, जो सन से यूवी रेज आती है जो काफी ज्यादा हार्मफुल होती है, अल्ट्रावायलेट रेज जो कि हमको बहुत नुकसान पहुंचा सकती है, ओजोन लेयर उसको आने से बचाती है। समझ में आ गया आपको? सो ये हमारी यहीं पर ही होती है, और ये अगर आप यहाँ पर देखोगे थोड़ा सा ही इसके ऊपर पाया जाता है। और बाकी इसमें लिखा भी हुआ है कि भाई आपका स्ट्रेटोस्फेयर जो है लगभग जो है 31 माइल्स तक है आपका। आगे बढ़ते हैं अब हम मेसोस्फेयर, ठीक है, मेसोस्फेयर की बात करें तो 53 माइल्स तक है, ये लगभग 50 माइल्स का होता है, और ये स्ट्रेटोस्फेयर से जस्ट ऊपर होता है, ठीक है, आपको जैसे कि डायग्राम में दिख रहा होगा। और अगर आप यहाँ पर देखो कि टेम्परेचर बहुत कम होता जाता है, ठीक है, टेम्परेचर ग्रोज कोल्डर, ठंडा होता है जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते हैं। और the coldest parts of the atmosphere, जो ठंडे से ठंडे पार्ट है ना पूरे atmosphere के, वो इसी लेयर में है, और माइनस नाइन्टी डिग्री सेल्सियस तक भी टेम्परेचर जा सकता है। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। अब इससे ऊपर आप थोड़ा सा चले जाओ तो हमारा थर्मोस्फेयर आता है। ये लगभग 440 माइल्स तक ये और मतलब इसका होता है भाई फैला हुआ, और टेम्परेचर इसमें इंक्रीज हो जाता है। अब आप सोच रहे हो कि इंक्रीज क्यों होता है? क्योंकि due to the absorption of the energetic ultraviolet and X-ray radiation from the sun, इसका जब एब्जॉर्प्शन होता है सो इसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ जाता है। और टेम्परेचर जो होता है अपर थर्मोस्फेयर का, ये आप मान के चलो कि भाई 500 डिग्री सेल्सियस से लेकर 2000 डिग्री सेल्सियस तक भी और इससे भी ज्यादा हो सकता है। और यहीं पर इसी लेयर में ऑरोरा होता है। ऑरोरा क्या है, ये आपको जो नजर आ रहा होगा, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये ऑरोरा है। ये होता क्या है, the northern lights and the southern lights, ये हमारी नॉर्दर्न एंड सदर्न लाइट्स हैं जिसको ऑरोरा कहा जाता है, ये भी इसी लेयर में होती हैं।
फिर आता है हमारा एक्सोस्फेयर। एक्सोस्फेयर को आप ये मान के चलो कि सबसे बाहर वाला है ये, बिल्कुल सबसे मतलब लास्ट का आप कह सकते हो कि फाइनल फ्रंटियर यही होता है। जितना भी हमारे अर्थ का गैस वगैरह जहां पर होती है, एयर जहां तक होती है, वो यही है भाई लास्ट। और इसमें होता क्या है कि एक्सोस्फेयर में ग्रेजुअली एयर लीक होते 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 आउटर स्पेस में चली जाती है और कोई क्लियर कट इसके ऊपर बाउंड्री नहीं होती, यानी कि लास्ट जो है वो यही है भाई एक्सोस्फेयर, इसके बाद हमारा कुछ भी नहीं है, स्पेस शुरू हो जाता है। अब हमारा अगला जो टॉपिक है वो है EVS जो हम पढ़ते हैं, environmental studies जो होती हैं, इसका स्कोप क्या है, यानी कि इसमें आप किस फील्ड में अपना करियर आगे जाकर बना सकते हैं। सो, ये जो environmental studies हैं इसका काफ़ी ज़्यादा वास्ट स्कोप है। आप इसको अलग-अलग लेवल पर इसको एक प्रोफेशनल करियर की तरह लेके जा सकते हो, ठीक है। आप इसको environmental studies भी कहते हैं, एनवायरमेंटल साइंस भी कहते हैं। कौन-कौन से हैं वो करियर के ऑप्शंस? सबसे पहले तो आप ये देखिए कि अकेडमिक्स में क्या है भाई। सब्जेक्ट को स्कूल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर, यूनिवर्सिटी लेवल पर आपको पढ़ाया जाता है। ऑब्वियस सी बात है, आप भी डीयू के स्टूडेंट्स हैं, आप भी evs को पढ़ रहे हैं, इसका मतलब भाई स्कोप है इसका, जब तो पढ़ाया जा रहा है। और अंडर ग्रेजुएट लेवल पर भी पढ़ाया जाता है और पोस्ट ग्रेजुएशन में भी इस सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता है। वर्ल्ड वाइड अगर आप देखें सो बहुत सारे डेडिकेटेड डिपार्टमेंट्स बनाए गए हैं सिर्फ इसी सब्जेक्ट के लिए, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ भी और इंस्टीट्यूशंस भी बनाए गए हैं। और अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो तो वो टीचिंग वर्क वगैरह में ज्वाइन कर सकता है, भाई पढ़ा सकता है। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, आपके प्रोफेसर आपको evs पढ़ा रहे हैं, it means इसका स्कोप है जब तो कोई पढ़ा रहा है। और रिसर्च एंड डेवलपमेंट के एरिया में आप जा सकते हो कि भाई रिसर्च वगैरह एंड पोस्ट डॉक्टोरल वर्क्स होते हैं, आपको पता है पीएचडी वगैरह होती है, सो इस पे रिसर्च हो सकती है भाई एनवायरमेंटल इश्यूज पर, सो ये हो जाएगा। फिर उसके बाद है इंडस्ट्रीज। भाई आप देखिए एनवायरमेंटल जो साइंटिस्ट होते हैं, जो इंजीनियर या एक्सपर्ट होते हैं, जिनको एनवायरमेंट की जानकारी होती है, उनकी बहुत अच्छी खासी सैलरी मिल जाती है उन्हें इंडस्ट्रीज वगैरह को गाइड करने में, क्योंकि भाई देखो इंडस्ट्रीज में ही ज़्यादातर रूट कॉजेज होती हैं पॉल्यूशन की, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन की। सो एक एनवायरमेंटल एक्सपर्ट किसी इंडस्ट्री के लिए सलाहकार के रूप में काम कर सकता है। मिनिस्ट्रीज और एजेंसीज में आप काम कर सकते हो। भाई मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट है, बहुत सारी एजेंसीज होती हैं, ठीक है, and conventions of national and international repute frequently create a vacancies. भाई वैकेंसीज आती रहती हैं, जो एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स होते हैं उनको कोई ना कोई वैकेंसी मिल जाती है। कुछ एजेंसीज के नाम बता देता हूँ, यूएनईपी, ठीक है, United Nations Environment Programme, IPCC, CITES, Ramsar, USEPA, ऐसे ही बहुत सारी एजेंसीज हैं जहां पर आप काम कर सकते हैं। और क्या है, एनजीओज में काम कर सकते हैं। लार्ज नंबर ऑफ नेशनल और इंटरनेशनल एनजीओज और कंसल्टेंसीज काम कर रहे हैं एनवायरमेंटल, बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जिन पर वो काम कर रहे हैं। और ज़्यादातर जो एनजीओज हैं और जो कंसल्टेंसीज हैं, ठीक है, Are old and have an experienced workforce, उनके पास काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस भी है। और कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूँगा। Bombay Natural History Society, IUCN Conservation International, World Wide Fund for Nature, Wildlife Trust of India, ये एनजीओज हैं और कुछ कंसल्टेंसीज हैं, ओके। और Centre for Environmental Education, Centre for Science and Environment, Kalpavriksha, ठीक है, Kalpavriksha, Madras Crocodile Bank Trust, ये सारे एनजीओज हैं जहां पर आप काम कर सकते हैं। ग्रीन जर्नलिज्म, आज की डेट में जर्नलिज्म बहुत ज़्यादा भाई ट्रेंडिंग है और आप अगर कह सकते हो कि भाई एनवायरमेंटल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गई है आज की डेट में। प्रिंट मीडिया में भी आपको अवेयरनेस मिल जाती है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से भी मिल जाती है। लोगों को अवेयर करने का काम आप कर सकते हैं जर्नलिज्म के द्वारा। सो ग्रीन जर्नलिज्म क्या है कि भाई एनवायरमेंट की पूरी नॉलेज ले लो, फिर आप जर्नलिस्ट बन जाओ और लोगों को अवेयर करो। अब उसके बाद आते हैं आप ग्रीन एडवोकेसी भी कर सकते हैं, यानी कि आप थोड़ा भाई लॉज वगैरह पढ़ लो, एनवायरमेंटल लॉज आपने अगर पढ़ लिए तो बहुत ज़्यादा स्कोप है भाई इसका भी, ठीक है, आप एडवोकेट बन सकते हो। सो ये सब हो जाएगा। अब इम्पोर्टेंस क्या है, आखिर एनवायरमेंटल साइंस जो है, ये स्टडीज़ जो है, ये क्यों ज़रूरी है? एक तो ये मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है भाई, आप इसको सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं कह सकते। लास्ट फाइव डिकेड्स में भाई इसने बहुत ज़्यादा अपने आप को डेवलप किया है। अलग अलग जो हमारे इश्यूज होते हैं, एस्पेक्ट्स होते हैं, चैलेंजेस होते हैं एनवायरनमेंट की, जो कि उनके प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस आपको environmental studies से ही मिलते हैं। एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स जो होती हैं उनका सॉल्यूशन और कहीं नहीं मिलेंगे आपको, आपको environmental studies में ही मिलेंगे। और क्या है भाई इसकी इंपॉर्टेंस कि भाई environmental studies ने बहुत सारे सॉल्यूशंस दिए भी हैं एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स के। कुछ इसकी प्रोमिनेंट फील्ड्स हैं, ठीक है, जैसे कि environmental education and ethics, ecosystem and ecology, natural resources management, energy efficiency and audit, renewable sources of energy, global warming, climate change, biodiversity conservation, pollution monitoring and mitigation, population and environment, waste management. ये सारी चीज़ें आप बेसिकली पढ़ते हो, ये इसकी फील्ड है। सो न्यू जनरेशन्स जो हैं, आने वाली जनरेशन्स के हो, ये सब बेसिक्स बताना, डिटेल्स बताना बहुत ज़रूरी हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। Concept of sustainable development. Sustainable development क्या होता है पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ। Sustainable development is development that meets the needs of the present. आज की डेट में जो भी हमारी नीड्स हैं वो हमारी पूरी हो जाएं, But without compromising the ability of future generations. लेकिन जो हमारे आने वाली जनरेशन्स हैं उनको जो उनकी नीड्स हैं वो नहीं भाई, मतलब उनको कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए कि भाई हम आज सारे रिसोर्सेज ख़त्म कर दें, आने वाली जनरेशन के लिए कुछ बचाया ही नहीं हमने। सो भाई ऐसा नहीं करना, आज का जो हमारी जो आज की नीड है समय की वो भी पूरी हो जाए और आने वाली जनरेशन्स को भी मिल जाए, कोई दिक्कत ना हो उनको। सो बस इसी को सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी भी अलग-अलग तरीके की है। एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी का मतलब है कि हमारे यहाँ पर जितने भी जो एनवायरमेंटल गुड्स एंड सर्विसेज जो हमें एनवायरमेंट देता है वो हमें कंज्यूम करने चाहिए एक सस्टेनेबल मैनर में। ऐसा ना हो कि हम लालच में उसको ख़त्म करते जाएं, ओवर एक्सप्लोइटेशन कर दें नेचुरल रिसोर्सेज का, सो फिर कुछ बचेगा ही नहीं, और इसी से तो हमारा एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है। सो नेचुरल रिसोर्सेज उनको अच्छे से यूटिलाइज करो सस्टेनेबल तरीके से। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। फिर इसके बाद अगर हम बात करें, सो अगर हम इसको आगे देखते हैं, अ, सोशल सस्टेनेबिलिटी, ये क्या है कि सोसाइटी में सभी को फेयर और इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए भाई, जस्टिस सभी के साथ होना चाहिए, जेंडर इक्वालिटी होनी चाहिए, सभी को अच्छी हेल्थ और एजुकेशन फैसिलिटीज़ मिले और सभी लोग पार्टिसिपेट करें देश को आगे बढ़ाने में। और गोल्स मैं आपको आगे पढ़ाई दूंगा। फिर आता है इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी। इसका मतलब होता है सभी को इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन हो रिसोर्सेज का, किसी बंदे से ऐसा ना हो भेदभाव कि वो डिप्राइव रह जाए किसी भी रिसोर्स से, सभी को एक सस्टेन, एक हेल्दी लाइफ मिले, यही इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी बताती है। अब ये हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के सत्रह गोल्स हैं, ठीक है, जो हमें यूएनओ ने बताए हैं। No poverty, zero hunger, good health and wellbeing, यानी कि हमको फिट रहना है, क्वालिटी एजुकेशन, सभी को अच्छी एजुकेशन मिले, जेंडर इक्वालिटी, सभी को बराबर समझा जाए, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन, साफ सफाई, पानी बहुत ज़रूरी है, affordable clean energy and decent work and economic growth, industry, innovation and infrastructure, reduced inequalities, sustainable cities and communities, and responsible consumption and production, climate action, life below water, life on land, peace, justice and strong institutions, partnerships for the goals. ये सारे हमारे गोल्स हैं सत्रह, आपको इनको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब है इंपॉर्टेंट लैंडमार्क्स इन एनवायरमेंटलिज्म। कुछ ऐसा एनवायरमेंटलिज्म को लेकर मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि अभी तक हमारे देश ने और बाकी के देशों ने जो कदम उठाए हैं। सो वेस्टर्न वर्ल्ड में सबसे पहले जो ये कंसर्न हुआ था एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का, वो एक बुक के छपने के बाद हुआ था। बुक का नाम था silent spring by Rachel Carson in 1962।
इन्होंने यहाँ पर बताया था। ये बुक ने बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइज़र के यूज़ पे और पेस्टिसाइड्स के यूज़ पर इशू उठाया था और मतलब बताया था यूएस के अंदर। फिर 1970 में एक बुक आती है लिमिट टू ग्रोथ, जिसको क्लब ऑफ रोम ने लिखा था। इसमें भी सारे दुनिया का अटेंशन आया कि भाई हाँ, अर्थ को बहुत ज़्यादा हम ह्यूमंस जो हैं एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। रामसार कन्वेंशन ये सेकेंड फरवरी 1971 को हुआ, जो हमारे वेटलैंड्स हैं उनको कंजर्व किया जा सके इसके लिए, और इसीलिए सेकेंड फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे भी मनाया जाता है। फिर 1972 में यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस हुआ ह्यूमन एनवायरनमेंट पर, जो कि स्टॉकहोम के अंदर हुआ था 5 जून से लेकर 16 जून तक, जहां इंडिया ने भी अपनी बातें रखी थी एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के ऊपर। और इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है इसी की याद में 5 जून को। <clears throat> इंडिया ने प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया 1973 में, ताकि हमारा नेशनल एनिमल जो टाइगर है उसको बचाया जा सके। और in between India and the world witnessed वो हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारे ऐसे इंडस्ट्रियल डिजास्टर्स भी हुए हैं, त्रासदियाँ, जो कि भोपाल गैस ट्रेजेडी सबसे बड़ी थी, सेकेंड और थर्ड दिसंबर 1984 की थी ये। एंड चेरनोबाइल न्यूक्लियर डिजास्टर, ठीक है, ये आपका 26 अप्रैल 1986 को हुआ, जिसने हमें बहुत सारे लेसन सिखाए कि भाई हमें आ, हमारे एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। वियना कन्वेंशन 1985 में होती है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल होता है 16 सितंबर 1987 को, ये ओजोन लेयर को बचाने के लिए हुआ था। आपको पता ही है ओजोन लेयर का डिप्लेक्शन हो रहा है, वो धीरे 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 जो हमारे क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं, ग्रीन हाउस गैसेस हैं, वो लगातार उसको लेयर को ख़राब कर रहे हैं। सो इसके लिए ये हुआ था। सो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो कॉन्सेप्ट है ये एक रिपोर्ट में भी लाया गया था, जिसको हम कहते हैं ब्रुंटलैंड मतलब Brundtland commission report, our common future नाम से ही आई थी 1987 में, इसमें भी इश्यूज उठाए गए थे। फिर एजेंडा 21 आया था अर्थ समिट के अंदर 1992 में, जहां पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात रखी गई थी। और यूएन ट्रायो सिस्टर कन्वेंशंस भी हुई, जिसमें United Nations framework on climate change, ठीक है, इस तरीके से भी ये आया, यूएनसीबीडी, यूएनसीसीडी, बहुत सारे कन्वेंशन साइन हुए। 1997 में प्रोटोकॉल जो है क्योटो प्रोटोकॉल को साइन किया गया, ताकि ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं इनको कम किया जा सके, क्योंकि मेन रिस्पॉन्सिबल तो यही है भाई ग्लोबल वार्मिंग के लिए। और the world summit on sustainable development, जिसको रियो प्लस टेन भी कहा जाता है, ये 2002 में हुआ था जोहानिसबर्ग के अंदर। सो, ये इसको आप इन शॉर्ट इस डायग्राम को देख सकते हो अभी तक जो जो हुआ, ठीक है। और इसी तरीके से आपका ये जो पहला यूनिट है ख़त्म होता है। कमेंट करके आप ज़रूर बता देना कि क्या आपको अच्छा लगा, जो पहली यूनिट आपको समझ में आ गई। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दें। जय हिंद, जय भारत।